तो जिनकियां संपधा की कमी होती है वैवहो की कमी होती है लच्मी की कमी होती है भन की कमी होती है बड़े बेटे को करना चाहिए कि छोटे को करना चाहिए शिव महापुरान की कथा करती है अगर जायजात का पूरा हिस्सा बड़ेने लिया हो और तुमने अपनी माता का दू दूद ना पिया हो तो एक ही को कर लें दो अगर माता का दूद पिया है और अगर एक अंगूठी भी लिए है जरासा कपड़ा भी अगर सास का लिया है तो सरात तो तुझे करना ही पड़ेगा करना ही पड़ेगा तुने मेरा दूद पिया है तो बिलकुल जमगितों बोलो अगर तुमने उनका कुछ खाया है तो अब एक काम और हो सकता है गुरुजी अगर हम नहीं करें और बड़े भाईया करें और हम उन्हीं किया चले जाएं तो चले जाए ना कौन कर रहा है पूड़ी का टेल तु ले जा खीर का दूद दो थेली तु खरित के ले जा जित्ता वहां वो सेवा करें उत्ती सेवा तुम करो गलत है क्या जाएज़त का भी तो हिस्सा किया था सुई की नोक के वरावणनी दुआ ने इंट इदर खसकी है तो मारी इदर खसका दीज़े मारी बसियत में इत्ता लिखा है तो फिर बसियत में ये भी लिखके जाना चीए था मैं तो क्यों सब के तुम गरों मती रहे एक भी जब छोरा छोरी के जब सब समान प्रोपटी द दोलना किता दिया धेरों और एक बात बहुत अच्छे से कहूंगा आप लोगों के जीवन में उत्रे अैं कि अगर माइके में माइके में भाई माइकें में भाबी माइके के लो अगर आपके माबाप का श्रध नहीं करते हैं तो बेटी भी अपने माता-पिता का श्राद कर सकती है उसने भी दूद पिया है अपने माता-पिता का पर वो श्राद का भोजन कौन कराएगा बेटी का पुत्र हो बेटी की पुत्री हो वो कराएगा और नाम वो नाननानी का ले ले करे अगर वो नहीं कर रहा हैं वो नहीं समालते, वो नहीं जानते, तो आप करो, शरी शिवाय नमस्तु भ्यम, सब बोली एक बार जम कर, शरी शिवाय नमस्तु भ्यम, प्रेक्टिकल जरूर करना, कहीं सीवर वाला महरा जुट तो नहीं गोल रहा, सास्त्रों की बाते हमरे जीवन में हमें सुख प्रदान करे इसलिए भाव का अनंद करते हुए आज की कथा को भी राम देते हैं